हाय प्यारे बच्चों, आपका RCC CLASSES में फिर स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे नाइन्थ चैप्टर का जो ये नाइन्थ क्लास का जो प्रोज है उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। यहाँ पे जो चैप्टर आपका पहला दिया है the fun they had, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे the fun they had ये जो चैप्टर है आपका the fun they had, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे और इसमें जानने की कोशिश करेंगे कि मतलब ये जो है ये किस में है, यानी the fun they had जो यहाँ पे ये ऑलरेडी जो टेक्निकल यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं स्कूल ऑफ फ्यूचर, यानी हमारे आने वाले दिनों में किस प्रकार से स्कूल होंगे। यहाँ पे दिया है मूविंग ई टेस्ट, फिर उसके आपका दिया लर्निंग थ्रू कंप्यूटर, फिर क्या हुआ कि आने वाले दिनों में ये जो हमारी पढ़ाई जो हो रही है उसके द्वारा यहाँ पे लर्निंग थ्रू कंप्यूटर के द्वारा पढ़ाई हो जाएगी। फिर आपका दिया है आपका रोबोटिक टीचर, और आने वाले दिनों में आपको रोबोटिक टीचर मिलेंगे, आपको पढ़ाने वाले साम नहीं मिलेंगे, ऐसा इस चैप्टर में बताया गया है। और वर्चुअल क्लासरूम, और जो क्लासरूम होगा ऑलरेडी वह लैपटॉप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो यहाँ पे सीपीयू रखा गया और यहाँ पे ऑलरेडी कंप्यूटर से है, यानी आने वाले दिनों में आपका टोटल जो होगा पढ़ाई इसी पे आधारित होगी। और ये चैप्टर जो दिया भी है आपका the fun they had, जो इसी पे आधारित भी है कि फ्यूचर के स्कूल कैसे होने वाले हैं। यहाँ पे दिया भी है कि स्कूल ऑफ द फ्यूचर, यानी फ्यूचर के हमारे स्कूल कैसे होने वाले हैं। हम ये जानते हैं कि अगर आप लंबे समय तक यानी पूरा वीडियो हमारा देखते हैं तो निश्चित रूप से जितने भी इसके क्वेश्चन आंसर आप, क्वेश्चन आपको बनेंगे, ये क्वेश्चन को आप आसानी से हल कर सकते हैं। अब यहाँ पे दिया भी है आपका स्टेंजा जो स्टार्ट यहाँ पे दिया भी है, पढ़ने से पहले यहाँ पे कुछ दिया है। Have you ever read words on a television और कंप्यूटर स्क्रीन, क्या तुमने कभी टेलीविज़न या कंप्यूटर के पर्दों पर शब्दों को पढ़ा है। Can you imagine, can you imagine, imagine माने होता है कल्पना करना। A time when all books will be on computers, क्या तुम ऐसे समय की कल्पना कर सकते हो जब सभी किताबें कंप्यूटर पर होंगी। यानी अरे देखिए कहा जाए तो यहाँ पे ऐसे चैप्टर आने वाले दिनों में होंगे कि आपका जितनी भी किताबें आप लोग पढ़ रहे हो प्रेजेंट टाइम में हम लोग यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है, तो आने वाले दिनों में ऐसे भी हो सकते हैं कि जो ये आप शायद ये किताबें ना हो, ऑलरेडी जो किताबें मिलेंगी वह कंप्यूटर पे मिलेंगी आपको। And there will be no books printed paper, और कोई भी किताब कागज़ पर नहीं छपेगी। प्रिंटेड माने होता है छपना, यानी जो आपका दिया है प्रिंटेड माने होता है छपना, यानी कोई भी किताबें जो होंगी वह प्रिंट आउट नहीं होंगी। Would you like such books better, यानी क्या तुम ऐसी किताबों को अच्छी तरह पसंद करोगे। अब ये तो भाई आने वाला फ्यूचर ही बताएगा, हम कैसे कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए चैप्टर जो है ऑलरेडी यही बताया गया कि फ्यूचर में कैसे स्कूल होने वाले हैं, इसके बारे में यह चैप्टर आपका दिया है।
अब देखिए यहाँ पे हमारा जो लेसन है जो स्टार्ट होता है मार्जी से स्टार्ट होता है। यानी पहला जो हमारा स्टेंजा दिया है, दिया भी है कि Margie even wrote about it that night in her diary. अब देखिए यहाँ पे मार्जी, यानी यहाँ पे हम कह सकते हैं कि दो लोग हैं हाली, यानी यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पे दो लोग हैं। जैसे मान लीजिए यह मार्जी है आपका और एक ये क्या है, टॉमी है। इन दोनों के बीच में बातें चल रही होती हैं और ये ऐसे कुछ बातें करता है और ऐसे कुछ बातें करता है। तो यहाँ पे स्कूल को लेकर ही बातें होती हैं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे पहले शुरुआत ही में दे दिया है कि Margie even wrote about in that night in her diary. Margie ने उस रात अपनी डायरी में इस बारे में लिखा, यानी मार्जी इवन रोट, रोट माने होता है लिखा, लिखती थी, अबाउट it इसके बारे में, that night in her diary, इस रात को, यानी मार्जी उस रात को अपनी डायरी में इसके बारे में भी लिखा। On the page headed seventh May 2157, यानी on the page headed, headed में होता है, पेज हेडेड में होता है पृष्ठ, यानी जो ऊपरी हिस्सा जो होता है, यानी पृष्ठ पर विषय था 17 मई इक्कीस सौ सत्तावन, यानी जो जो सब्जेक्ट होता है ना, जैसे मान लीजिए हेडिंग पड़ा है, यहाँ पे हम कह देते हैं स्कूल, यानी यहाँ पे जैसे मान लीजिए हमने लिख दिया, यानी कोई सब्जेक्ट अगर हो गया, जैसे मान लो टेलीविजन पे हम लिख रहे हैं तो सबसे पहले क्या लिखते हैं, टेलीविजन यहाँ पे लिख देते हैं। तो उसी प्रकार जब वह डायरी में अपने लिख रही थी, सबसे पहले उसने जो वो ऊपरी का हिस्सा था उस पर उसने लिखा कि on the page headed seventy May twenty one fifty seven she wrote, वह लिखती है, today Tommy found a real book, कि टामू, टॉमी को एक सचमुच की किताब मिली। Today Tommy found a real book. देखिए क्वेश्चन आपको मिलेगा तो इस क्वेश्चन का जवाब यही आपका हो जाए कि उसने पत्र में अपनी डायरी में क्या लिखा, तो लिख सकते हैं कि on the page headed seventy by twenty one fifty seven she wrote today Tommy found a real book, यानी टॉमी को सचमुच की एक वास्तविक पुस्तक मिली। आगे देखिए है, it was very old book, वह बहुत सी पुरानी किताब थी। It was very old book, वह बहुत ही पुरानी किताब थी। Margie's grandfathers once said that when he was a little boy, his grandfather told him that there was a time when all stories were printed on paper. अब देखिए यहाँ पे जो सेंटेंस बड़ा है, मार्जिस ग्रैंडफादर, यानी मार्जिस यहाँ पे एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है, जो कि ये नाउन का नाउन से क्या रिलेशन को बता रहा है। तो मार्जिस ग्रैंडफादर वंस सेड, यानी मार्जी के दादाजी ने एक बार कहा था, ये ना, मार्जिस ग्रैंडफादर वंस मैंने एक बार सेड मैंने कहा था, दैट मतलब कि, यानी मार्जी के दादाजी ने एक बार कहा था कि when he was a little boy, जब ये कोई लड़के थे, his grandfather तो उनके दादाजी, टोल्ड हिम उनके दादाजी उन्हें बताते थे, बताया करते थे, दैट की देयर वाज ए टाइम, एक ऐसा समय था, When all stories were printed on paper, तो जब सारी कहानियाँ जो थी ना पहले कागज़ पर छपा करती थी, यानी देखिए वह उन दिनों की बात है, ये फ्यूचर की बात है। देखिए यहाँ पे लिखा भी गया है 17 मई इक्कीस सौ सत्तावन, ये आने वाले समय में यानी फ्यूचर की बातें हो रही हैं। इसमें जो पूरा आपका सिलेबस जो है यानी पूरा ये जो पार्ट समर्पित जो है ये फ्यूचर के लिए है। तो यहाँ पे लिखा भी गया 17 मई इक्कीस सौ सत्तावन, अभी तो आया नहीं, अभी आप लोग होता है इक्कीसवीं शताब्दी चल रहा है, अभी इसे आने में बहुत समय लगेगा। और आने वाले दिनों में जो भी आपकी पढ़ाइयाँ जो होंगी ना ऑलरेडी वो टेलीविजन की स्क्रीन पे ही होने वाली है। तो ही यहाँ पे जब वो किताब मिलती है तो उस किताब में लिखा भी था कि मार्जी के ग्रैंड जो दादाजी थे उसके जब वो छट-, छोटे बच्चे थे तो उनके दादाजी बताया करते थे कि देयर वाज ए टाइम, एक ऐसा समय था when all story were printed on a paper, कि प्रिंटेड मैंने होता है छपना, यानी सभी जो कहानियाँ थी वह पेपर पर, पेपर पर छपा करती थी। उसके बाद यह दे टर्न्ड द पेज, जब उन्होंने पुस्तक को पलटा, दे टर्न द पेज, जब उन्होंने पृष्ठों को पलटा, which were yellow and crinkly, जो कि वह देखिए दे टर्न द पेज, जब उन्होंने पेज को पलटा, विच वेयर येलो, जो कि वह पीले थे, एंड क्रिंकली और टूड़े मुड़े थे। क्रिंकली माने होता है टूड़े मुड़े, यानी येलो एंड क्रिंकली मतलब होता है पीले थे और क्रिंकली माने होता है टूड़े मुड़े थे। And it was awfully funny to read words that stood in seat instead of moving the way they were supposed to, यानी कहने का तात्पर्य ये है, पूरा देख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। They turn the page, turn माने होता है मुड़ना, पेज माने होता है पृष्ठ। जब उन्होंने पेज को पलटा, विच वेयर येलो की जो वो सफेद पीले थे, एंड क्रिंकली और टूड़े मुड़े थे। And it was awfully, awfully यहाँ पे दिया भी आपका है, यानी हँसी मजाक, यानी कह सकते हैं कि मन भयंकर तरीके से कह सकते हैं। And it was awfully funny to read, यानी read words that stood still instead of moving the way they were supposed to, यानी कह सकते हैं कि जब उन्होंने पेज को पलटा तो पीले और बहुत तहरदार थे, और उन शब्दों को पढ़ना जो कि चलते हुए प्रतीत होने के बजाय मौन खड़े रहते थे। देखिए जो ऑलरेडी जब भी कहानियाँ जो पहले निकलती थी पेपर पर निकला करता था, तो ऐसा उन लोगों को लग रहा था, तो बेचारे कंप्यूटर पे पढ़ रहे थे, यानी इक्कीस सौ सत्तावन की बात है, आने वाले दिनों की बात हो रही है। तो उन्होंने जब कित-, कॉपी में जो लिखा हुआ था तो ऑलरेडी जैसे मान लो कि एक मूर्ति, यानी एक प्रकार से वो जो वर्ड है ना वो मानो वो वैसे वैसे के वैसे खड़े हैं। आगे दिया है आपका on a screen you know, जैसा कि आप स्क्रीन पे जानते हो यानी देखते हो। And then when they turn back to the page before it had the same words on it that it had when they read it the first time.
जब वे पहले के पेज को दोबारा पलटते थे तो उस पर वही शब्द होते थे जो उन्होंने प्रथम बार पढ़े होते थे। ऑलरेडी देखिए, जो वह किताब को पढ़ रहे थे, जो पुरानी किताब थी, उस किताब को जब वो लोग पढ़ रहे थे तो वहाँ पे वही बता रहा है कि on a screen you know, जैसा कि आप स्क्रीन पे देखते हो, and then when they turn back to the page before, जब उन्होंने पेज को पलटा, it had the same words, वही शब्द लिखे थे। सेम माने होता है उसी प्रकार के, या वही शब्द हम कह सकते हैं। Same words on it and had when they read in the first time, यानी जब वे पहले पेज को दोबारा पलटते थे तो उस पर वही शब्द होते थे जो उन्होंने प्रथम बार पढ़े होते थे। अब देखिए ये जो आपका पहला स्टेंजा है इसमें इवेन माने होता है और भी, और रोट माने लिखना होता है, अबाउट माने के बारे में। ये मीनिंग जो है आप लोग याद करेंगे तो उससे क्या होगा कि आपका आसानी हो जाएगा आंसर को लिखने के लिए। हेडेड माने होता है नाम से लैस किया गया था, फाउंड माने होता है मिलना, प्रिंटेड माने होता है मुद्रित करना या छापना होता है, टर्न माने होता है मुड़ना या बदलना, और यहाँ पे दिया है क्रिंकली माने बहुत अधिक सतहों और रेखाओं वाला, अवेफुली माने भय से, यानी अवेफुली यहाँ पे दिया ना, अवेफुली फनी मतलब होता है भयंकर हंसी मजाक, यानी अवेफुली फनी यानी वह पढ़ने में बहुत ही भयंकर लगता था। क्यों ऐसा लगता था? क्योंकि वह जो था, जो वह भयंकर इसलिए लगता था कि जो वो अक्षर जो थे ना, वो जहाँ पे थे वैसे ही मौन खड़े रहते थे, ऐसा उनको लग रहा था। फनी मन होता है हास्यपद, मूविंग मन होता है गतिशील, और सपोज मन होता है सोचना यानी थिंक करना। अब आइए आगे वाला स्टेंजा हम लोग देखते हैं। अब आगे का जो स्टेंजा दिया है यहाँ पे, घी, घी माने होता है अरे, से टॉमी, टॉमी ने कहा अरे, टॉमी ने कहा अरे what a best, क्या खराब है, यानी what a best का मतलब होता है क्या निरर्थक कार्य, क्या बकवास कार्य कर रहे हैं। When you are a through with the book you just throw it away I guess, यानी यहाँ पे दिया है भी what a best, यानी जो टॉमी है वो बोलता है, टॉमी किससे बोल रहा है जी, मार्जी से बोल रहा है कि ही अरे से Tommy what a best, क्या निरर्थक बातें हैं, यानी क्या निरर्थक कार्य कर रहे हो। When you are through with the book you just throw it away, यानी मेरा अनुमान है, I guess माने क्या होता है, गेस माने अनुमान लगाना, मेरा अनुमान है जब आप पुस्तक को पूर्णतः साथ थे तो आपने इसे दूर फेंक दिया। यानी कहने तात्पर्य ये है कि वो मानता है कि जो किताबें आप लोग पढ़ते हो, जैसे मान लीजिए किताबें हैं अभी हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो इसे हम पढ़ रहे हैं, और आगे क्लास में जाएंगे तो क्या होता है कि इसे हम फेंक देते हैं। तो ऐसा ही टॉमी यहाँ पे बोल रहा है कि when you are through with the book, जब आप किताब के साथ होते हो, you just throw it away, तो उसे आप दूर फेंक देते हो, ऐसा मेरा अनुमान है।
Our television screen must have had a million books on it it and it is good for plenty more, I would not throw it away. अब देखिए आवर टेलीविजन स्क्रीन यानी हमारे टेलीविजन के स्क्रीन पर must have had a million books, यानी लाखों किताबें हैं, मिलियन में होता है लाखों, यानी हमारे टेलीविजन की स्क्रीन पर लाखों ऐसी किताबें हैं। On it and and it is good for plenty more, और इसमें पढ़ने में क्या होता है जी, बहुत ही, यानी कह सकते हैं कि मेरे पास यानी जो मेरे टेलीविजन की स्क्रीन पे है दस लाख पुस्तकें होनी चाहिए और ये दूसरे कार्यों के लिए भी अच्छा है। यहाँ पे दिया है on it and it is good for plenty more, और दूसरे कार्यों के लिए भी अच्छा है। I would not throw it away. अब अब वुड दिया है, वुड not इसे पढ़ेंगे, यहाँ पे स्टॉप पे लगा दिया गया है। I would not throw it away, मैं इसे कहीं पे नहीं फेंकूंगा। Same with mine said Margie, Margie ने कहा मेरे साथ भी तो ऐसा ही होता है। शी वाज इलेवन, यानी मार्जी जो है वह ग्यारह वर्ष की है। And had not seen as many telebooks as Tommy had, यानी शी वाज इलेवन, जो मार्जी है वो इलेवन वर्ष की यानी ग्यारह वर्ष की है। हैड नॉट सीन, उसने इतनी किताबें नहीं देखी है। एज मेनी टेलीबुक्स, जो टेलीविजन की स्क्रीन पे जो किताबें हैं उतनी किताबें जो है ऑलरेडी यहाँ पे मार्जी ने नहीं देखी है। एज टॉमी हैड, जितना कि टॉमी के पास है। ही वाज थर्टीन, यानी जो टॉमी है वह तेरह वर्ष का है। शी सेड, उसने कहा, where did you find it, यानी मार्जी ने कहा, मार्जी ने किससे बोली है जी, टॉमी से बोल रही है। तो कहा उसने वेयर डिड यू फाइंड, तुमने ये कहाँ पे पाई, यानी वह कहती है कि तुमने ये कहाँ पे पाई। In my house he pointed without looking, यानी ही पॉइंटेड विदाउट लुकिंग का मतलब होता है कि पॉइंटेड मतलब देखना, विदाउट लुकिंग यानी बिना देखे हुए ही वो संकेत करता है। इन माई हाउस की मेरे घर में, इन माई हाउस का मतलब क्या होता है, मेरे घर में। ही पॉइंटेड विदाउट लुकिंग, वह बिना देखे हुए ही वह कहता है कि मेरे घर में। जब मार्जी यहाँ पे क्या करती है, टॉमी से पूछती है, तो टॉमी जवाब देता है कि मेरे घर में यह किताब मिली। Because he was busy reading, अब उसने इग्नोर किया, मतलब उसे तरफ क्यों नहीं देखा, उसके पीछे रीज़न है। Because he was busy reading, क्योंकि वह पढ़ने में व्यस्त था। इन द एटिक, एटिक माने होता है दुछत्ती, यानी दुछत्ती का मतलब होता है छत से नीचे कबाड़ को रखने का स्थान। यानी देखेंगे जो दुछत्ती का मतलब होता है कि जो बर्जा वर्जा काट देते हैं ना, तो वह दुछत्ती होता है। व्हाट इज अबाउट स्कूल, यानी उसने कहा या किसके बारे में है। व्हाट इज अबाउट का मतलब किसके बारे में है, तो जो टॉमी है वह जवाब देता है स्कूल के बारे में है। ये जो स्टेंजा है आपका, जो पहला स्टेंजा और यहाँ पे सेकेंड स्टेंजा आपने देखा। अब यहाँ पे हम चलेंगे अगले स्टेंजा पे।
अब यहाँ पे कुछ मीनिंग आपको मिलेंगे। मीनिंग जो दिया है आपका वर्ड मीनिंग दिया वे दिया है आपका बेस्ट, बेस्ट माने होता है बेकार, जो कि पढ़ चुके हैं आप लोग। और थ्रो माने होता है फेंकना, अवे माने होता है दूर, और गेस माने होता है अनुमान, मिलियन माने होता है दस लाख, यानी मिलियन माने क्या होता है जी, दस लाख होते हैं। यानी प्लेंटी माने बहुत सारे, सेम विथ माइन मेरे साथ भी ऐसा ही है, पॉइंटेड माने होता है लक्ष्य, एटिक माने होता है टांड या दुछत्ती। अब यहाँ पे आगे आइए, हम लोग तीसरे स्टेंजा में चलते हैं। यहाँ पे दिया है मार्जी वाज स्कॉर्नफुल स्कूल, मार्जी तिरस्कार से भरी हुई थी स्कूल। जब यहाँ पे टॉमी ने बोला कि किसके बारे में यह किताब है, तो जब यहाँ पे टॉमी ने जवाब दिया कि भाई ये तो स्कूल के बारे में है, तो मार्जी स्कॉर्नफुल वह बहुत तिरस्कार से भर गई। तिरस्कार का मतलब उसे बहुत ही नफरत सा ऐसे मान सकते हैं। तो मार्जी वाज स्कॉर्नफुल, वह बहुत ही तिरस्कार से भरी हुई थी स्कूल। अचंभे में कहती है what is there to write about school, school के बारे में लिखने के लिए उसमें है ही क्या। दिया what is there, यानी व्हाट्स दिया ना, what is पढ़ेंगे इसे, what is there to write about school, school के बारे में लिखने के लिए उसमें क्या है। I hate school, मैं स्कूल से नफरत करती हूँ। I hate school, मुझे स्कूल से क्या नफरत है, मैं स्कूल जाना नहीं पसंद करती हूँ। मार्जी ऑलवेज हेटेड स्कूल, क्योंकि मार्जी जो था हमेशा स्कूल से नफरत किया करती थी। But now she hated it more than ever, यानी परंतु, यानी दिया बट माने होता किंतु या परंतु, now she hated माने होता यहाँ पे हेटेड माने का नफरत करना, it more than ever, परंतु अब वह इससे और ज़्यादा नफरत करती थी। The mechanical teacher had been giving her test after test in geography and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head scornfully, sorrowfully and sent for the county inspector. देखिए यहाँ पे हम पढ़ेंगे, यहाँ पे दिया आपका the mechanical, mechanical माने होता है यांत्रिक, ठीक है, यांत्रिक टीचर, यानी टीचर माने होता है अध्यापक, यांत्रिक अध्यापक जो थे, had been giving test, giving माने होता है देना, टेस्ट माने होता है परीक्षा, आफ्टर टेस्ट यही एक परीक्षा के बाद दूसरा परीक्षा उसे दिया जा रहा था। इन जियोग्राफी किस विषय में, जियोग्राफी माने होता है भूगोल, भूगोल के विषय में एक के बाद एक के बाद क्या किया जा रहा था, उसे परीक्षा दिया जा रहा था। यानी यांत्रिक रूपी जो, यानी यांत्रिक जो अध्यापक थे, जो मैकेनिकल जैसे रोबोटिक हम टीचर बोलते हैं, तो उसी प्रकार का वहाँ पे था, उसे भूगोल में परीक्षा पर परीक्षा देता जा रहा था, यानी हमेशा उसे परीक्षा, परीक्षा मिल जा रहा था। किस विषय में, भूगोल के विषय में। And she had been doing worse and worse, worse माने होता है बेकार करना, और वो बेकार पे बेकार किए जा रही थी, ऐसा नहीं कि वो टेस्ट उसका सही जा रहा था, बेकार पे बेकार किए जा रही थी। अनटिल हर मदर, तब तक क्या किया, अनटिल माने होता तब तक, her mother had shaken her head, head sorrowfully and sent for the county inspector.
यानी तब उसकी माँ ने क्या किया, दुख से अपना सर नहीं हिलाया और राज्य के निरीक्षक इंस्पेक्टर को भेजा। यानी ऑलरेडी देखिए यहाँ पे दिया भी है कि her mother had shaken her head scornfully and sent for the county inspector, और वहाँ पे काउंटी इंस्पेक्टर को बुला लिया, यानी काउंटी इंस्पेक्टर को वहाँ पे बुला लिया वो सही करने के लिए जो जियोग्राफी पे जियोग्राफी मिले जा रहा था। यह हम बता दें आपको क्योंकि वो जो मार्जी और टॉमी जो है ऑलरेडी वह टेलीविज़न के स्क्रीन पर अपनी पढ़ाई कर रहे होते हैं। ठीक है, इतना आपको उम्मीद करते हैं कि समझ में आया होगा। आइए हम लोग आगे अब चलते हैं। अब चौथा स्टेज हम यहाँ पे देखते हैं कि जब उसकी माँ ने क्या किया, उसे काउंटी इंस्पेक्टर को बुला लिया। क्योंकि बुलाया? क्योंकि वो ऑलरेडी जो था भूगोल के विषय में बार बार टेस्ट दिए जा रहा था और जो मार्जी थी वह टेस्ट पे टेस्ट जो मिल रहा था वो गलत गलत किए जा रही थी, यानी खराब से खराब किए जा रही थी। इसलिए उसकी माँ ने परेशान होकर काउंटी इंस्पेक्टर को बुला लिया। अब यहाँ पे काउंटी इंस्पेक्टर का जो रूपरेखा है यहाँ पे देखिए दिया भी है। He was a round little man, वह एक गोल मटोल आदमी था, यानी he was a round little man with a red face, उसका चेहरा जो लाल था, एंड ए होल बॉक्स, उसके पास एक बॉक्स भरा हुआ था। होल बॉक्स मतलब होता है एक थोड़ा सा छोटा सा संदूक था। ऑफ टूल्स, टूल्स मन होता है औजारों से लेस था, यानी होल बॉक्स ऑफ टूल्स, उसके पास औजारों विथ डायल्स एंड वायर्स, यानी he was a round little man, वह छोटा सा आदमी था, गोल मटोल था, जो दिखने में उसका चेहरा कैसा था जी, लाल था, and a whole box of tools with dials and wires, और औजार और तारों का पूरा बक्सा था। यानी यहाँ से यहाँ तक कह सकते हैं he was a round little man, वह उस गोल मटोल आदमी था, विथ ए रेड फेस, उसका चेहरा लाल था, and a whole box of tools with dial and wires, और उसके पास डायलों और तारों का एक पूरा बक्सा था। ही स्माइल्ड एट मार्जी, वह मार्जी की देखकर मुस्कुराया। ही स्माइल्ड, वह मुस्कुराया। कौन मुस्कुराया जी? जो वह मैकेनिकल जो यानी काउंटी इंस्पेक्टर था। ही स्माइल्ड एट मार्जी, वह मार्जी की तरफ देखकर मुस्कुराया। And gave her an apple, और उससे क्या कर दिया जी, गेव हर एन एप्पल, उसको खाने के लिए एक सेब दिया। यानी कह सकते हैं कि वह मार, मार्जी पर मुस्कुराया और उसे एक सेब दिया। दिया Margie and gave her an apple, उसे खाने के लिए एक सेब दिया। Then took the apart teacher, और उसके बाद उसके मार्जी के टीचर को दूर लेकर चला गया। Then took the apart teacher apart, और मार्जी को लेकर दूर चला गया। Margie had hoped he would not know how to put it together again, but he knew how all right, and after an hour so there it was again, large and black and ugly, With a big screen on which all the lessons were shown and the question were asked. अब देखिए यहाँ पे बड़ा है तो इसे हम पार्ट में करके ही पढ़ेंगे। यहाँ पे दिया भी है कि मार्जी हैड होप्ड, मार्जी को ऐसी उम्मीद थी। होप्ड माने क्या होता है, उम्मीद करना या आशा करना। He would not know how to put it together again, यानी मार्जी को ऐसा लग रहा था कि वह जानता नहीं होगा उसे दोबारा कैसे स्थापित करना है। दिया भी ना, ही वुड नॉट नो, वह उसे नहीं पता होगा, how to put it together again, किसे पुनः कैसे एक बार सही से स्थापित किया जाएगा। But he knew how all right, लेकिन वह जानता था, यानी जो काउंटी इंस्पेक्टर था उसे यह पता था कि कैसे यह ठीक किया जाएगा। आफ्टर एन आवर सो, और एक लगभग एक घंटे के बाद, or so there it was again, वह फिर से था, large and black and ugly with a big screen on which all the lesson were shown and the question were asked. परंतु वह जानता था कि उसे किस प्रकार ठीक करना है। और एक घंटे के पश्चात यह दोबारा बड़ा काला और भद्दा हो गया। दिया ना, large and black and ugly, यानी काला बड़ा हो गया, एंड ब्लैक और काला हो गया, एंड अगली, अगली माने होता है क्रूर या भद्दा, यानी बहुत ही भद्दा सा हो गया। That was not so bad, यानी दैट वाज, वाज नॉट, यानी वाज नॉट का यहाँ दिया ना, यानी दैट वाजंट, वाजंट पढ़ेंगे नहीं वाज नॉट पढ़ेंगे, वाजंट भी पढ़ सकते हैं, वाज नॉट भी पढ़ेंगे। That was not so bad, यानी वो इतना बुरा नहीं था। The part Margie hated most was the slot where she had to put homework and test papers. The part of the part Margie hated, Margie को जिस भाग से बहुत ज़्यादा नफरत थी, the part Margie hated most was the slot where she had to put homework. Put homework मतलब जहाँ पे जिस खांचे में वो अपना होमवर्क को सेटअप किया करती थी, एंड टेस्ट पेपर्स, यानी सीधे शब्दों में कहा जाए कि मार्जी जिस भाग से ज़्यादा नफरत करती थी वह एक दिया हुआ दिया और स्थान जहाँ वह, वह, जह, वह अपना गृह कार्य और परीक्षा के कागजों को रखती थी। यानी सबसे ज़्यादा नफरत उसको यह होता था कि जब भी, जैसे मान लीजिए यहाँ पे बॉक्स होता है, जैसे मान लीजिए कंप्यूटर स्क्रीन पे दो पार्ट में था, तो कहीं पे एक खांचा था, यानी क्वेश्चन दिया जाता था तो वहाँ पे ऐसे था और इस खांचे में इधर था, तो इस खांचे में से इस खांचे में डालना जो था ना, इसको बहुत ही नफरत सा लगता था, उसे अच्छा नहीं लगता था। ठीक है, तो यहाँ पे दिया भी है कि that was not so bad, वो इतना बुरा भी नहीं था। The Margie, the part Margie had hated most was the slot where स्लॉट में होता है खांचा, यानी जो हिस्सा होता है एक, जैसे सीम होता है ना, सीम में लिखा था स्लॉट, उसी प्रकार से एक खांचा था उसी में। The slot where she had to put homework and test papers, जिस खांचे में वो अपने टेस्ट पेपर को डाला करती थी और अपने गृह कार्य को पूरा किया करती थी। She always had to write them out in a punch code they made her to learn when she was six year old. She always had to write, वो हमेशा पंच कोड में लिखा करती थी। She always had to write them out in punch code, वो हमेशा पंच कोड में लिखा करती थी। They made her learn when she was six year old, और वह पंच कोड कब सीखी थी? जब वह छः साल की थी। यह क्वेश्चन पूछता है कि उसने अपना पंच कोड कब सीखा था, यानी जब वह छः साल की थी तभी से उसने पंच कोड करना सीख लिया था। And the mechanical teacher calculated the marks in no time, और यंत्र यांत्रिक रूपी जो यानी यांत्रिक अध्यापक जो था चिन्ह को बिना कोई समय लिए ज्ञात कर लेता था। यानी जो भी दिया भी है कि and the mechanical teacher calculate the marks in no time, और जो मैकेनिकल टीचर था कितना नंबर मिला है तुरंत डाला जाता था और तुरंत पता चल जाता था। जैसे आपको पता है कि आप टेलीविज़न की स्क्रीन पे जो भी पेपर हो रहे हैं उस पेपर में अगर मान लीजिए दिया जा रहा है तो तुरंत पता चल जा रहा है कि हाँ कितना नंबर लाइक किए हैं आप लोग। तो उसी प्रकार यहाँ पे जो था जब मार्जी उस खांचे में डालती थी तो तुरंत वह कैलकुलेट करके बता देता था, उसमें कोई समय नहीं लगता था। अब हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब शेयर जरूर करिएगा, और पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और इस तरह का वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप लोग मेहनत से पढ़िए, फिर मिलते हैं।